वृषभ राशि वालों का आज का दिन यानी कि 12 फरवरी 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 12 फरवरी 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है प्रतिपदा, नक्षत्र है धनिष्ठा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शुक्रवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के दो मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के आठ मिनट में। ऋतु है शिशिर। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे छः मिनट बीस सेकंड का। महीना है माघ। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के पंद्रह मिनट पीएम से बारह बज के पचास मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है नौ बज के पंद्रह मिनट एएम से दस बज के दो मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है ग्यारह बज के बारह मिनट एएम से बारह बज के पैंतीस मिनट पीएम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना चाहिए। आने वाले समय में आपको मानसिक तनाव कम करने का प्रयास करना चाहिए। जिस काम को करने से आपका मानसिक तनाव कम हो, आपको वही काम करना चाहिए।
यदि आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके सेहत के मामलों में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके धन संपत्ति की बात करें, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने फिजूल खर्ची पे यदि आप कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपको पैसों की परेशानी का सामना करना पड़ेगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके घर वालों का साथ, आपके घर वालों का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। घर वालों के साथ उन लोगों के सपोर्ट के कारण आपका पारिवारिक जीवन, आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। आपके लिए भाग्यशाली अंक है पाँच यानी कि फाइव। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अपनी क्षमता के अनुसार किन्नरों को कुछ दान पुण्य करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।